दोस्तों आज की कहानी है जेठानीजी सासुमा हमारा बुरा क्यों चाहेगी। दोस्तों कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर नया वीडियो। निशा संभल कर रहना, सासू माँ जादू टोना करती हैं, कभी तुम उनके जाल में फंस जाओ, इसलिए समझा कर जा रही हूँ। सुनैना ने अपनी पंद्रह दिन पहले ब्याह कर आई देवरानी अंशु को सावधान किया। आज वो वापस अपने घर जा रही थी। हाय दया जेठानी जी कैसी बात करती हो, सासू माँ और जादू टोना ऐसे कैसे कह सकती हैं आप। अंशु उलझन भरे स्वर में बोली, तुम्हें नहीं पता, जब मैं यहाँ रहती थी तो तुम्हारे जेठ पर वो जादू टोना करती रहती थी। मैंने बहुत बार उनके कमरे में लाल मिर्च, छोटे से इमाम जस्ते में गुटी रखी देखी और सिंदूर भी और शायद नीम के पत्ते भी थे साथ में। ये सब जादू टोने की तो निशानियां होती। मैं मियर से भी कहती थी, लेकिन माँ के वंश में होने के कारण कुछ नहीं बोलते थे। अचानक एक दिन मियर का ट्रांसफर हो गया तो हम यहाँ से चले गए, तब जाकर हमें इस जादू टोने से मुक्ति मिली। इसलिए तुमसे भी कह रही हूँ, भैया का ध्यान रखना, कभी भैया तुम्हारे साथ से फिसल जाए। सुनेता सुनैना तो कहकर चलती बनी, लेकिन अंशु के मन में उथल पुथल मचा गई। धीरे धीरे अंशु अपनी गृहस्थी में रमने लगी। सुमित्रा जी अंशु को बहुत प्यार देती और बहू को मिलने वाले सारे अधिकार, प्यार और मान सम्मान देती थी। लेकिन सुनैना अक्सर अंशु को फोन करके जादू टोने की बात याद दिलाती। अंशु अपनी जेठानी की सारी बात सुनती, लेकिन कभी उस बात पर ध्यान ना देती। बल्कि अब तो उसे जेठानी पर भी शक होने लगा था कि वह क्यों हर समय इन बातों के पीछे पड़ी रहती है, जबकि उसने तो ऐसा कभी कुछ ना देखा और ना महसूस किया। एक बार सुनैना ने बात करते हुए फोन मिहिर के हाथ में ही पकड़ा दिया। हाँ अंशु, सुनैना ठीक कह रही है, मैंने भी मम्मी के कमरे में ऐसा सामान देखा है और जब से मैं यहाँ आया हूँ मेरे व्यवहार में बहुत बदलाव आ गया। जेठ की बात सुनकर अंशु को कुछ अच्छा सा नहीं लगा। एक बेटे के मन में अपनी माँ के लिए ऐसी बातें। सावन का महीना शुरू हो गया था। अंशु की पहली तीज होने के कारण सुनैना को भी ससुराल आना था। सुनैना ने देखा घर पर सब अंशु के दीवाने से हो गए, जिसे देखो वही अंशु के गुण गाता। अंशु भी भाग भाग कर सबके काम करती और माथे पर एक शिकन तक भी ना आती। रात को सब अपने कमरे में चले गए। तभी सासू माँ ने अंशु को पानी का जग लाने को कहा। अंशु सासू माँ को पानी का जग देने उनके कमरे में जा रही थी तो उसे जेठानी की आवाज़ आई। उसने थोड़ा सा दरवाज़ा धकेला तो साफ आवाज़ सुनाई दे रही थी, देख लिया आपने, मुझे लगता है इस नई नई आई छोकरी ने सबके ऊपर काला जादू कर दिया। अभी तक तो हम मम्मी जी के जादू टोने से परेशान थे, अब एक और टोना टोटके वाली आ गई। आप जल्दी से बाबूजी से जायदाद का बंटवारा करा लीजिए, कहीं ऐसा ना हो कि हमें कुछ ना मिले। भाभी किस जादू की बात कर रही आप? आपको जायदाद में से जो चाहिए आप अभी हमसे लिखवा लीजिए, लेकिन इस तरह के इल्ज़ाम तो मत लगाइए। पहले आपने सासू माँ को तांत्रिक बता दिया और मैं भी क्या आपके अलावा सब तांत्रिक है इस घर में। सुनैना की बात सुनकर खुद अंशु खुद को बोलने से रोक नहीं पाई। अंशु की आवाज़ सुनकर घर के सब लोग वहां पहुंच गए। सासू माँ ने अंशु की बात सुनकर पूछा, मैं तांत्रिक हूँ, तुमने इतनी बात कैसे कह दी? ससुर जी बोले, मिहिर बहू की बात सुनकर तू भी चुपचाप खड़ा, तुझे शर्म नहीं आई कि क्या तेरी माँ ऐसा काम करेगी? वो बाबूजी सुनैना ने माँ की पूजा की जगह पर कुटी, लाल मिर्च, सिंदूर और ऐसा ही कुछ टोने टोटके वाला सामान देखा। मिहिर तू भूल गया कि उस मिर्चों से मैं समय समय पर तुम लोगों की बचपन से नजर उतारती आई हूँ। जब भी तुम्हें नजर लग जाती थी, बुखार होने पर तुम्हारे आसपास नीम के पत्ते बांधे थे मैंने, कुछ पत्ते उसमें से बच गए थे तो मैंने मंदिर में रख दिए थे और इतना सामान होने की वजह से वहां रखा रोली सिंदूर बिखर गया था। तभी तुम्हारे कराहने की आवाज़ सुनकर मैं सब सामान ऐसे ही छोड़कर आ गई थी। और बहू तुम खुद भूल गई क्या कि मिहिर को छोटी माता निकली थी, उसमें कुछ ऐसे ही घरेलू उपाय किए जाते हैं। बड़ी बहू तुमने और मिहिर ने कभी ये नहीं सोचा कि अगर मैं जादू टोना करती तो तुम्हारे ऊपर क्यों नहीं किया, क्योंकि तुम शुरू से ही मेरे पास नहीं रहना चाहती थी। मुझे तो तुम पर टोटका करके अपने वश में कर लेना चाहिए था। अब सुनैना और मिहिर के मुंह से एक शब्द भी नहीं निकल रहा था। और भाभी आपको पता था कि भैया इन बातों से डरते हैं, इसलिए आपने इस बात का फायदा उठाया और भैया के दिमाग में ये बातें डाल दी, जिससे भैया को आपके साथ ये घर छोड़कर जाने से कोई न रोक सके। शक तो मुझे आप पर तभी हुआ था जब शादी के कुछ दिन बीत हो आपने मुझे ये सब बातें कहकर सावधान रहने के लिए कहा था। मुझे नहीं पता कि आप क्या साबित करना चाहती थी, लेकिन इतना जरूर पता है कि एक माँ अपने बच्चों का बुरा नहीं चाहती। उसे अगर टोका टोकना करना भी है तो किसी और पर कर लेगी, लेकिन अपनी कोख जाई औलाद के साथ वो ऐसा नहीं करेगी। और जो आपने मेरे लिए भी यही सब कहा तो मम्मी जी ने सही कहा, सबसे पहला टोटका तो आपके ऊपर होना चाहिए था, क्योंकि आप हमारे खिलाफ सबको भड़का रही हो। वैसे ये तो आपने सही कहा, टोटका तो मैंने किया सबके ऊपर। अंशु की बात सुनकर सब उसकी तरफ देखा लगे और सुनैना विजय विजय मुस्कान से ऐसे देख रही थी जैसे कह रही हो, देखा मैंने सही कहा था ना। मैंने अपने व्यवहार का जादू किया है, सबके पर सब पर प्रेम के जादू फैलाए जिससे सब मेरे दीवाने हो गए। वैसे चाहती तो ये जादू आप भी आप भी कर सकती थी, लेकिन आपको ससुराल में रहना ही पसंद नहीं था, इसलिए आपका खराब व्यवहार की वजह से सब आपसे दूर दूर रहते थे और आपने अपनी चाल में कामयाब होकर भैया के दिमाग में जादू टोना भर दिया। अंशु की बात सुनकर सुनैना सर झुकाकर खड़ी हो गई। उसकी गढ़ी कहानी में ट्विस्ट जो आ गया था उसने मिहिर के मन में हॉरर और सस्पेंस का जो माहौल बना रखा था, माँ के प्रेम ने उसे एक झटके में तोड़ दिया। मिहिर सुनैना की तरफ गुस्से से देख रहा था, लेकिन इसमें गलती तो उसकी भी थी क्योंकि उसे अपना माँ पर अविश्वास हुआ। सासू माँ अंशु के सिर पर प्यार से हाथ फेरते हुए बोली, अगर आज छोटी बहू न होती तो तुम आगे और ना जाने कितनी मिर्च सबके दिमाग में भर देती। जादू टोना तो तुमने किया एक माँ को उसके बेटे से अलग करके। नहीं माँ, मैं आपसे अलग नहीं, ना जाने कैसे सुनैना की बातों में आ गया, मुझे माफ कर दो। पति को माफी मांगते देख सुनैना भी सास से माफी मांगने लगी, आखिर गलती तो उसी की थी। ससुर जी बोले, चलो चलो समय रहते सबको अक्ल आ गई। बस अब इसे संभल कर अपने पास रखना, फिर से इसका ढक्कन मत खोल देना वरना मेलो तीसरी आंख के ढक्कन खुल जाएगा। उनकी बात सुनकर सब हंस रहे थे। मिहिर और सुनैना सिर झुकाए एक तरफ।